आप सभी प्यारे छात्रों का आपके अपने परिवार में स्वागत है। आप सभी लोगों के लिए Sahil Express डेली 11 बजे आती है, मंडे टू सैटरडे, और आप सभी लोगों को बहुत कुछ सिखाती है ट्रेन। आप सभी लोगों के लिए प्रॉफिट लॉस एक महत्वपूर्ण चैप्टर है जिसे आप लोग इग्नोर नहीं कर सकते। कई बच्चे चाहते हैं कि आप इग्नोर करें, बट इसके अंदर इतने कॉन्सेप्ट्स हैं, इतने कॉन्सेप्ट्स हैं कि आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से मैं इन सभी कॉन्सेप्ट्स को करवा रहा हूं। तो ये चैप्टर कह सकते हैं कि परसेंटेज से भी बड़ा आजकल हो जा रहा है। पहले ये परसेंटेज से बड़ा नहीं था, पहले का मतलब पहले परसेंटेज के क्वेश्चन ज्यादा आते थे, बट अभी प्रॉफिट लॉस में थोड़ा सा ज्यादा इंटरेस्ट एग्जामिनर दिखाने लग गया है। ये फर्क आया है पैटर्न्स में। कई बच्चे कहते हैं कि सर पैटर्न चेंज होता है, पैटर्न हमेशा साल दर साल चेंज होता है, क्योंकि एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसीज उन्हीं लेवल के क्वेश्चंस को जनरेट करती हैं जिस लेवल के क्वेश्चंस में आप लोगों को हेल्प मिलती है। तो आप सभी छात्रों का तहे दिल से मैं स्वागत करता हूं। Sahil Express में चढ़ने के लिए धन्यवाद। आपका सफर सुगम, सुंदर और मंगलमय हो, ऐसी मैं कामना करूंगा। चलिए शुरुआत करते हैं। हाँ, आज के इस सेशन की बिना किसी देरी के, लेकिन आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप एक अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कर दें। हाँ, कई बच्चे कह रहे हैं सर ब्राइटनेस कम है, आ, ऐसा हो सकता है कम हो, वो दो मिनट में ठीक भी हो सकती है, बट उसके लिए मुझे दो सेकंड का आपके लिए विराम लेना पड़ेगा। अगर आप इसके इच्छुक हैं तो बताइए, अगर आप इच्छुक नहीं हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, प्रॉफिट एंड लॉस हम पढ़ लेते हैं। अगर आपको प्रॉब्लम ज्यादा आ रही है तो तो, तो फिर हम इसको दोबारा से एक बार रीस्टार्ट करेंगे <coughs> और मैनेजेबल है तो ठीक है, कोई दिक्कत हो जाएगा। सबने टिकट्स ले लिए? हाँ, टिकट्स कोई टिकट्स का कोई मतलब चार्ज नहीं है, बट टिकट लेना आवश्यक है। ओके, ओके सूरज एक बार अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल कर लो, है ना, हो जाएगा, ठीक है ना सूरज। ओके, सो ब्राइटनेस कम, कम क्यों है? एक मिनट मैं इसको ठीक कर देता हूँ यार, फिर रुको एक मिनट, एक मिनट रुक जाओ, फिर डटी जे आओ। ठीक है, मैंने ठीक ही कर दिया, तुम बोलो और हम ठीक नहीं करें, ऐसा हो सकता है? चलिए, अभी ज्यादा तो नहीं है ना, अभी ओके? ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं चीजों को। मैथ की रणनीति बहुत बढ़िया चल रही है। अच्छा, आप लोग मुझे बताओ कि आप लोगों को पढ़कर कैसा लग रहा है? जो हम ये अब, अब इस सैटरडे मिलता है बात करने के लिए थोड़ा सा, तो मैं दो चार मिनट आपका लेना चाहता हूं, क्योंकि मुझे भी पता लगे ना जो बच्चा मेरे साथ जुड़ा हुआ है, हरीश भैया के साथ जुड़ा हुआ है, आकाश सर के साथ जुड़ा हुआ है, तो आपसे पूछना मेरा काम है, क्योंकि आप लोग हमारे स्टूडेंट्स हो और हमारा पर्पस बनता है कि हम आपका फीडबैक लेते रहें।
आप लोगों को कैसा फीलिंग आ रहा है पढ़कर? आप 9 बजे साइंस की क्लास लेते हैं, 11 बजे आप रीजनिंग की क्लास लेते हैं, और सॉरी 10 बजे रीजनिंग की क्लास लेते हैं, 11 बजे मेरी क्लास लेते हैं। तो आप लोगों को कैसा फीलिंग आ रहा है, मैं आपको ये जानना चाहता हूं। और आप लोगों ने अगर कहीं कोई सस्ता कोर्स खरीदा है किसी और जगह, आप यहाँ पर देखने आते हो, आ, आप लोग हमारा फाउंडेशन नहीं ले पाए, कुछ भी रीजन हो सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। आ, उन सभी रीजन को कंसिडर करते हुए क्या मैं उन बैचेस से बेटर कर पा रहा हूं आप लोगों के लिए फ्री में, जो आप लोगों को पेड में मिल रहे हैं दुनिया में, क्या मैं उन बैचेस से अच्छा कर पा रहा हूं? एक बार आप वही आप मुझे बता दे बता सकते हैं, है ना। मैं कोशिश दिन पर दिन अच्छी कर रहा हूं, पर प्रॉफिट एंड लॉस हो सकता है अपने छह या सात पार्ट में खत्म हो, क्योंकि हर चीज मैं कवर करने की कोशिश कर रहा हूं। आपका ये प्लान टॉपिक वाइज प्रैक्टिस का था, लेकिन मैं फिर भी कॉन्सेप्ट भी आपको बताते हुए चल रहा हूं। सत्तर दिन है, मैं सौ दिन भी इनको करूंगा। ये मेरा आपके लिए प्यार है। मैं जितना आपको दे सकता हूं, मेरे आकाश सर, आप रीजनिंग वाले सर कितना आपको दे सकते हैं, साइंस वाले सर, हम सब देने वाले स्टूडेंट को देने वाले टीचर्स हैं कि यार लीजिए आप बस अच्छे से पढ़ाई करिए, भटकिए मत। टाइम वेस्ट भटकने में ज्यादा होता है, पढ़ने में कम होता है। ठीक है, नौ बजे हरीश भैया की क्लास चलती है, दस बजे आकाश सर की क्लास चलती है, ग्यारह बजे मेरी क्लास चलती है। एक्सप्रेस बैच बहुत अच्छा फीडबैक आप लोगों की तरफ से आना चाहिए और हमें और मोटिवेशन मिलता है, और आप सभी बच्चों तक शेयर भी कर सकते हो। बच्चे को भटकाना नहीं है, बस हमें अच्छा एजुकेशन देना है, ये पर्पज है। अगर इस पर्पज में मैं कामयाब हूं, मेरी टीम कामयाब है, तो बस हो गया काम। सिमिलरली हम जो फ्री प्रैक्टिस दे रहे हैं, हम ये बोलते तो हैं इंडिया की बेस्ट प्रैक्टिस है, क्या है वो हमारे बच्चे हमें बताएंगे, और हम मोटिवेटेड होके एग्जाम वाली फीलिंग देने की कोशिश करते हैं, और यही हमारी हमारी उम्मीद है कि हम और अच्छा आप लोगों के लिए करें। ये मंडे टू फ्राइडे चलता है, सैटरडे भी चलता है, होगा क्लास। जैसे तीन बजे मैं आज तो डिफरेंट टॉपिक लूंगा, शॉर्ट वीडियो का लूंगा, छह बजे कैच द रीजनिंग होगा, दस बजे कैच द साइंस होगा, लेकिन टाइम यही फिक्स रहते हैं। और ये अपने टेलीग्राम चैनल है जहां पर आपको पीडीएफ वीडीएफ मिलती है। आप अगर तैयारी करना चाहते हो किसी भी एग्जाम की, कोई भी एग्जाम आपके पास हो, कोई भी टेक्नीशियन है, एनटीपीसी है, लाइनअप में बहुत सारे एग्जाम है, साल में आएंगे, अगले साल एएलपी फिर आएगा, बट प्रिपरेशन आज से होगी। अगर आप आज जाग गए हो, आज जागे हो तो सोना नहीं है, आज जागे हो तो सोना नहीं है। जागो, पढ़ो और दुनिया को पीछे छोड़ो। आप आगे निकलोगे तब आपका सिलेक्शन हो पाएगा। आप आरआरबी बैच ज्वाइन कर सकते हो अपनी प्यारी एप्लीकेशन पर, इंडिविजुअल बैचेस भी आपको मिल जाते हैं। चलिए, आज मैं तीन बजे ये करने वाला हूं। आप लोगों के में से ही किसी बच्चे का ये कंसर्न था, और इसमें मैं ना केवल आप लोगों को माध्यिका के नॉर्मल क्वेश्चन कराऊंगा, मैं आपको इसमें संचयी बारंबारता के क्वेश्चन भी कराऊंगा। ठीक है, हाँ, संचयी बारंबारता के क्वेश्चन भी मैं आपको कराऊंगा।
ठीक है। और संचय बारंबारता, और केवल मैंने माध्यिका माध्यिका को कंसिडर किया है क्योंकि माध्यिका ही अपने आप में एक बड़ा टाइप बन जाता है। इसमें मीडियन 50% से ज्यादा, 50% से कम, ये वाला कॉन्सेप्ट, सभी टाइप के प्रश्न जितने भी आते हैं ना, वो आज हम दोपहर में 3 बजे सीखेंगे। और आप ये जानते हैं कि इस चैप्टर की कितनी बड़ी वैल्यू है, बहुत वैल्यू है इस चैप्टर की, बहुत ज्यादा, ठीक है। चलिए, हम 63 क्वेश्चन पर थे। थोड़ी बातचीत करके अच्छा लगता है, फीलिंग अच्छा आता है, पढ़ाने का मन करता है, लगता है कि आप लोगों से कनेक्शन बन चुका है। तो अगला क्वेश्चन ये है, मैं बस आपसे कहता हूं कि एक बार आप ट्राई करिए, टेंशन मत लीजिए, ट्राई करने में कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए। किसी विशेष वस्तु पर जो लाभ है वो 150% है, किसी विशेष वस्तु पर जो लाभ है वो 150% है सर। यदि लागत इतनी बढ़ जाती है तो नया क्या होगा? माना मैंने 100 रुपए मेरा क्रय मूल्य है, अगर 100 रुपए मेरा क्रय मूल्य है, लाभ 150 है, तो मेरा विक्रय मूल्य कितना होगा? 250 हो जाएगा क्या? 250 हो जाएगा क्या? हाँ। अब लागत कितनी बढ़ गई? लागत 25% बढ़ जाती है, लागत 25% बढ़ जाती है, यानी कि 125, 125 आपकी क्या है? नई लागत है। 125 आपकी क्या है? नया कॉस्ट प्राइस है। तो आपका नया मार्जिन क्या हो जाएगा? नया मार्जिन आपका कितना हो जाएगा? 125 रुपए का मार्जिन हो गया, 125 रुपए के रेस्पेक्ट में हो गया, नए सीपी के रेस्पेक्ट में। हाँ, सीपी जबरदस्ती कोई चेंज करवाएगा तो करना ही पड़ता है। तो आपका आंसर जो होगा वो 100% हो जाएगा यहां से। उम्मीद करता हूं अच्छा लगा हो, फीलिंग अच्छी आई हो। और कोई भी चैप्टर आप पढ़ना शुरू करो ना तो बेटा पूरा पढ़ना। क्या ही बच्चे अधूरा करने से इतनी उनकी जिंदगी खराब हो जाती है, वाकई में नहीं सिलेक्शन ले पाते। आप ये सोचिए कि अगर मेरे पास ही डेली का अगर 50,000 बच्चा पढ़ रहा है, चाहे वो कैसे भी, आपके यूट्यूब क्लासेस ले लीजिए, आपके फाउंडेशन बैच ले लीजिए, तो उन्हीं में से भी 10% बच्चा ही सेलेक्ट होना है। ये भी आप दिमाग बैठ के चलिए, तो कंपटीशन उन्हीं बच्चों का रह जाता है जो रेगुलर है। और गारंटी है कि अगर आप इस बार सिलेक्शन लेते हो या नहीं भी लेते हो, तो आप जब अगली बार पेपर दोगे या कोई भी पेपर दोगे, एनटीपीसी दोगे, ग्रुप डी दोगे, तो आप उन बच्चों से तो आगे रहोगे जो शुरुआत कर रहे होंगे। इस साइकोलॉजी के साथ पढ़ाई करना शुरू करो। ये मैं आपको बेहतर क्लियर बता देता हूं, तभी सिलेक्शन होता है। एक साल तो खुद को दे दो आप कि भाई चलो अब मेहनत कर लेता हूं, अपॉर्चुनिटी मेरे पास है। अगला क्वेश्चन करिए।
एक्स दो वस्तु को चार हजार रुपए प्रति वस्तु की दर से बेचता है, चार हजार रुपए प्रति वस्तु, यानी कि सेलिंग प्राइस सेम है, जिसमें उसे ना तो मुनाफा हुआ ना ही नुकसान हुआ। अगर एक को 25% के लाभ पर बेचता है तो दूसरे का कितने प्रतिशत का नुकसान हुआ? बड़ा ही गजब क्वेश्चन है और आप में से कई सारे विद्यार्थी ऐसे क्वेश्चनों को अटेम्प्ट ही नहीं कर पाते पेपर में। लेकिन मैं ऐसा तरीका बताऊंगा कि आपका दिल खुश हो जाएगा कि सर अगर आप 25% का लाभ की बात कर रहे हो तो 4 आपका कॉस्ट प्राइस, 5 आपका सेलिंग प्राइस, ये आपका क्रय मूल्य, ये आपका विक्रय मूल्य, एग्री करते हो। और दूसरे वाले में ये मैं कह सकता हूं क्या कि विक्रय मूल्य तो सेम रहेगा, यानी कि 5 का 5 अनुपात रहेगा, और ना मुनाफा हुआ ना ही नुकसान हुआ, यानी कि जितना आपका प्रॉफिट है उतना ही आपका लॉस रहेगा। यहां 6 आ जाएगा क्योंकि एक का ही तो लॉस करना है। क्या बात है सर। तो यहां दूसरे में क्या हो रहा है, एक का लॉस क्रय मूल्य के रेस्पेक्ट में निकालना होता है, 16 सही 2/3। अगर दिक्कत है तो बोलो, क्योंकि कुछ चीजें कुछ बच्चे नए सीख रहे होते हैं तो उनको दिक्कतें आती हैं। सर सीएचएसएल का बैच लाइए। आशिया, दो तरह के बैच चलते हैं मेरे, आपको सबको बोल देता हूं, सबको ज्वाइन भी करने हैं। पहला बैच मैं फ्री भी पढ़ाता हूं, मैं वो टीचर हूं, ऐसा नहीं हूं कि मैं केवल बेचने के लिए पढ़ा रहा हूं। अगर बेचने के लिए पढ़ा रहा होता तो मैं अभी तक आपको डेमो दे रहा होता और आराम से एक हफ्ते में एक वीडियो दे रहा होता। सच बात है कि नहीं है? और आपको पता है कि अगर मैं जब क्वालिटी देने पर उतरता हूं तो कोई भी पूरे इंडिया में नहीं है जो मेरे कंटेंट को मैच करा जाए। मैच मतलब मैच ही नहीं करा पाएगा जिस लेवल का कंटेंट आपको मिलता है फाउंडेशंस में। अगर मैं शोकेस के लिए अगर आपको यूट्यूब पे क्लास देता तो मैं शायद आपसे कुछ नहीं कहता, बट, बट मैं ऐसा टीचर नहीं हूं। मैं दोनों तरह से चीजें करता हूं जिससे कि बच्चे की कंप्लीट तैयारी हो सके, क्योंकि अकेले थ्योरी पढ़ने से या फाउंडेशन करने से सिलेक्शन नहीं होगा, प्रैक्टिस भी काम आती है। तो मैं अपने बच्चों को जो आप मेरे फाउंडेशन में उनको बोलता हूं कि बेटा यहां तो जरूर आओ एक्सप्रेस बैच में, और एक्सप्रेस वाले बच्चों को भी बोलता हूं कि वहां तो जरूर जाओ, बेसिक कवर करो, प्रैक्टिस करो, एग्जाम का लेवल वही रहेगा। ठीक है, चलिए भाई अब आते हैं दूसरे मुद्दे पर कि सर सीएचएसएल कवर हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा भाई, बिल्कुल हो जाएगा, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। सीएचएसएल के लिए फ्री क्लासेस भी मैं जल्दी लॉन्च करूंगा, रात को 9 बजे करूंगा, ये फिक्स टाइम बता देता हूं, मेरा बहुत टाइम टेबल फिक्स है। अभी कोई बच्चा पूछ रहा है सर बेसिक से बताइए। राजीव, अच्छी बात यह है कि इसका बेसिक भी यही है। देखो ना, देखो 25% का लाभ होता है तो लाभ हो गया एक अनुपात का, तो जितना लाभ होगा उतना ही तो हानि होगी, तो हानि भी होनी चाहिए एक की, और हानि होती है तो अगर विक्रय मूल्य सेम है तो ये 6 ही तो होगा, कॉमन सेंस।
इतना प्यारा सा मेथड है, बेसिक ही है ना राजीव ये। हाँ, अगर आप सोचें एक्स मान के करोगे तो पेपर फिर नहीं निकल पाएगा, है ना, थोड़ा सा सोचो आप। हाँ, अगला प्रश्न, ये अगला क्वेश्चन है, थोड़ा ज्यादा ध्यान देना इस पर और देखते हैं कौन करता है। अब आप जो मेथड से लगाते हो ना वो शॉर्ट ट्रिक वाला, वो फंस जाएगा अब आपका।
आओ भाई, थोड़ा सा कोई कॉल आ गया था, चलिए अब आते हैं इस क्वेश्चन पर। आप लोगों में से कई बच्चे सोचेंगे कि अगर मैं बात करूं कि 12 का लॉस हो रहा है, 12% की हानि हो रही है, तो माइनस बारह इंटू बारह बटे सौ, तो यहां मैं ये कहना चाहता हूं कि भैया कितना हो गया, एक पॉइंट चौवालीस परसेंट का आपके सामने कितना हो रहा है, लॉस हो रहा है। आप में से हर बच्चा ये आंसर देकर बड़ा ही खुश महसूस हो सकता है, बट आप लोगों को पता है, कितने बच्चे ये जानते हैं कि ये मेथड सरासर गलत है, ये मेथड बिल्कुल गलत है, इसका कोई आसपास अस्तित्व भी नहीं है। आपका आंसर बिल्कुल ठीक आएगा, but method is wrong, method is completely wrong. So sir सही मेथड क्या है आप बताने का कष्ट करें। कष्ट यह है कि जब पैसे की बात आ गई ना तो आपको वही मेथड लेना पड़ेगा कि अगर आप 12% के प्रॉफिट को अर्न कर रहे हो, 100 से 112, 12% के लॉस को अर्न कर रहे हो 100 से 88, तो यहां आपके सामने स्पष्ट बात मैं कहना चाहता हूं कि खेल यहां शुरू हुआ है। आपको लगता होगा कि सर कुछ भी नहीं है, तो मैंने ये देखा सर 25 से कितना आया मेरे पास, 28 आया। मैंने यहां देखा कि मेरे पास कितना आया, 25 से कितना आया, 22 आया। अल्टीमेटली क्या है, अल्टीमेटली, अल्टीमेटली देखो दो तो कॉमन है, but we have to multiply with 11, we have to multiply with 11, क्योंकि मेरे को सेलिंग प्राइस इक्वल करना है। आप में से अब कई बच्चे जो थोड़ी बहुत मैथ को कमजोर मानते हैं खुद की, वो इस चीज में फेल हो जाते हैं। बस उनको ये लगता है कि यार ये चीजें सर अपनी मर्जी से कर रहे हैं, कोई और मेथड भी होगा जो बताना नहीं चाह रहे सर। लेकिन मैं उनको कैसे समझाऊं, अजीब दुविधा होती है टीचर की। वो तो आपको सही डायरेक्शन में लेना, ले जाना चाहता है इस, इस पोजीशन से, बट आप इस पोजीशन से सोचते हो कि दूसरी पोजीशन बताएं हमें कोई। बेटा यही सही पोजीशन है और यही सही तरीका है, आप थोड़ा ध्यान दे लोगे तो अच्छे से समझा पाऊंगा। देखिए तो सर आपने ये क्या किया, 11 का मल्टीप्लाई कर दिया इसमें, क्योंकि 11 यहां मल्टीपल परेशान कर रहा था मेरे को, तो मैंने कर दिया। अब मेरे को देखो यहां 14 चाहिए, तो यहां मुझे 14 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ऐसा क्यों किया मैंने, क्योंकि इन दोनों को बराबर करना मेरा पर्पज है और मैंने अपना पर्पज फुलफिल कर दिया। तो अब यहां मैं देख रहा हूं कि टोटल आपका कॉस्ट प्राइस कितना हो गया, 25 को कॉमन ले लिया, 25 25 625, तो 625 आपका कॉस्ट प्राइस हो गया। ठीक है, अब ये कितना हो गया, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी और आठ ग्यारह दूनी बाईस और आठ तीस, तीन सौ आठ, तीन सौ आठ, छह सौ सोलह और छह सौ सोलह यहां आ गया। अभी आप लोगों को और स्पष्ट स्थिति समझ में आएगी कि ये टोटल आपका क्रय मूल्य है और ये टोटल आपका विक्रय मूल्य है। तो यहां लॉस तो नजर आ रहा है मेरे को, लॉस कितना अनुपात है, लॉस 9 अनुपात का लॉस है, 9 रेशो का, 9 रेशो का आपके सामने यहां लॉस जनरेट हो गया, लॉस जनरेट हो गया।
तो सर जी खेल क्या है? खेल बहुत क्लियर है भाई कि 308, क्योंकि प्रत्येक का विक्रय मूल्य इतना है ना, तो 308 को अगर 1540 के बराबर आप कर रहे हो तो एक रेशो बराबर मुझे लगता है कि 5 आ गया। अब एक रेशो बराबर 5 आ गया तो जो लॉस होगा वो 9 रेशो की बजाय 45 रुपया हो जाएगा। और इतना प्यार से मैंने तो जिंदगी में नहीं समझाया जितना मैंने अब बताया है आप लोगों को। और अगर अभी भी तुम्हारे दिक्कत आ रही है तो ये दिक्कत कहीं और की दिक्कत है, फिर <laughs> मेरी नहीं है, ठीक है। आपको अगर अच्छा लगा हो तो बता देना भाई, लेकिन क्वेश्चन ऐसे ही करना है। हाँ ठीक है, क्वेश्चन ऐसे ही करना है। एक तो ये तरीका हो गया भाई, हाँ एक तो ये तरीका है, अच्छा तरीका है ये भी, है ना, ऐसे ही करना होगा ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अब फिर से ये देखिए आपके सामने क्वेश्चन है। अब इसको थोड़ा पढ़ो कि दो वस्तुएं बेचता है और दोनों की सेलिंग प्राइस सेम है। क्या आप इस क्वेश्चन को पढ़कर यह महसूस कर सकते हो कि सेलिंग प्राइस सेम है? प्लीज हाँ या ना में जवाब दे दो। क्या क्वेश्चन को पढ़कर ये आप लोगों को रियलाइज हो रहा है कि सेलिंग प्राइस सेम है? अगर नहीं हो रहा तो मैं समझता हूं कि फिर तो समझ में आने में दिक्कत आएगी। फिर तो ये रियलाइज हो रहा है क्या? हाँ या ना में जवाब दे दो बस। Okay great great, fine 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 fine. कि भाई दो वस्तु बेचता है, विक्रय मूल्य सेम है। अब एक वस्तु को 8% का लाभ होता है, दूसरी वस्तु को 15% का लॉस होता है। तो बताइए सर उनका कुल लाभ और हानि कितना है? मैं इसमें दिमाग लगा सकता हूं अब। अब देखो एक को 8% का लाभ हो रहा है तो 100 से 108, 15% का लॉस हो रहा है 20 से 17, ठीक है। बराबर करो, बराबर करो भाई, बराबर करने के लिए इसमें 17 का मल्टीपल करो, बराबर करने के लिए इसमें 108 का गुणा करो। सर बहुत भारी जा रहा है। अब भाई देखो ओखले में, ओखली में सिर दे दिया तो चोटों से क्या डरना, सेलिंग प्राइस इक्वल होना चाहिए। अब मैं यहां जब इसको देखता हूं तो मैं अगर इसके बराबर भी इसको कर दूं 9180 के, जिससे कि मेरे एक रेशो की वैल्यू हाथ के हाथ निकल के भी आ जाएगी, मेरे को कोई शर्म नहीं है, क्योंकि मैंने कर भी दी बराबर। लो सत्रह, सत्रह चौके अड़सठ, सत्रह पंजे पिचासी, सत्रह चौके अड़सठ, पांच सौ चालीस, और एक सौ आठ का भाग अगर आप दोगे तो 5 बार चला गया। तो कितनी अच्छी बात है बताओ कि एक रेशो बराबर आपका आ गया पांच, पांच रुपया, यानी कि आपका जो लाभ हानि होगा वो निकालना है अपन को। तो यहां से निकालते हैं हम, देखो सत्रह सौ और 2160। हमें लगता है कि इतना आसान क्वेश्चन है, प्रॉफिट लॉस बड़ा आसान चैप्टर है। बेटा मैं वही तो कह रहा हूं, ये क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि जो पेपर में सिलेक्शन को रोक देते हैं। क्या बात कर रहे हो सर, आप खुद तो करा रहे हो सॉल्व और फिर कह रहे हो कि सिलेक्शन को रोक देते हैं। अरे भाई टाइम तो लगेगा ना, आप कर लो, लो टाइम तो लगाना पड़ेगा। ये रियलिटी बता रहा हूं, अगर आप रियलाइज कर सकते हैं तो फिर वही वाली बात आ जाती है, करना नहीं चाहता बच्चा बस। हाँ, एक सौ छत्तीस तेरह अट्ठारह सौ छत्तीस इंटू दो, तो ये हो गया सर छत्तीस सौ बहत्तर। तो what is my loss, loss making हो रहा है दस में से दो गया तो आठ, सोलह में से सात गया तो नौ, और एक सौ अट्ठानवे इंटू पाँच, एक सौ अट्ठानवे इंटू पाँच करेंगे दस बटे दो, दो नाम अट्ठारह, दो चौके अट्ठारह, एक, ये आ रहा है क्या? लॉस वॉस देख लो कितना आ रहा है, नौ सौ चालीस ही आ जाए। सर कोई ट्रिक, कहाँ ट्रिक लगाएगा यार भाई, होता तो मैं पहले वो नहीं बताता क्या? चलो ठीक है, मैं तो चलो कमजोर आदमी हूँ, मेरे को मैथ नहीं आती, लेकिन इतने सालों से कर करके तो मेरे को कुछ वन एटी एट आएगा है ना। हाँ, इतने सालों से तो कर करके मेरे को मैथ आती ना, जो तुम सोच रहे हो। तो लॉस हो गया नौ सौ चालीस का। तो ये सबसे सही मेथड है। अब आप चाहोगे कि सर और आसान हो जाए या कुछ और हो जाए, नहीं, नहीं, तो ये सबसे अच्छा तरीका है। सेलिंग प्राइस सेम करना पड़ता है, ये आपका कॉस्ट प्राइस है, ये सेलिंग प्राइस है, फिर ओवरऑल चेक करना पड़ता है, तब आंसर निकल कर आता है। तो यू कांट इग्नोर, इसको आप इग्नोर तो नहीं कर सकते, बट आप इसे शकल को पहचान कर क्या कर सकते हो, क्या कर सकते हो, इसको पेपर में छोड़ सकते हो ऐसे क्वेश्चन को। हाँ सर हर बार छोड़ना है क्या? नहीं। कैसा क्वेश्चन नहीं छोड़ना? जब परसेंटेज वाला आ जाए। अगर मान लो एक पॉइंट चौवालीस परसेंट पूछता तो कर देना है, अगर रुपीज वाला आ जाए तो छोड़ सकते हो एक बार के लिए, मार्क फॉर रिव्यू, कि दोबारा आके देख लूंगा। ये मैं तो टिप दे रहा हूं, बाकी तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब अगला क्वेश्चन है, अब इसे छोड़ोगे क्या? अब बताओ ना आप, मैं कह रहा हूं इसके लिए पेन ही मत चलाओ। तो एक ही तरह का क्वेश्चन है, वहां रुपया पूछ लेता है पिछले वाले में तो तुम्हें छोड़ने के लिए बोल रहा हूं, और यहां पर परसेंटेज पूछ लेता है तो तुमसे पेन भी नहीं चलवा रहा हूं। सर बीस से सत्रह कहां से आया? नानू बेसिक पढ़ो यार, कब तक ऐसे सीखोगे, कैसे कैसे करोगे, बीस से सत्रह कैसे हुआ, है ना भाई? जिनको अभी नहीं समझ में आ रहा है यार, पढ़ लो यार, अभी बेसिक पढ़ लो, मैं तुमसे कितने बार बोलूं तुमसे। चलो ठीक है, क्लियर हो गया, समझ में आ गई ना बात, ये मैं समझाना चाह रहा था। अगला क्वेश्चन देखिए, एक दुकानदार इतने रुपए में एक पंखा बेचकर इतने का लाभ कमाता है, उतने रुपए में एक अन्य पंखा बेचकर इतने की हानि कमाता है, तो क्या हो रहा होगा? अब ये भी मस्त है, ये भी मस्त है।
कोई दुकानदार 912 रुपए में एक पंखा बेचकर 14% का लाभ कमाता है सर। अब मैं तो खेल कर जाऊंगा इसमें कि 14% का लाभ कमा रहा है, यानी कि 100 से 114 और 100 से 114 और 912 रुपए में बेच रहा है। अब 912 रुपए में बेच रहा है तो कहानी क्या है सर, 8 बार चला जाएगा ये, 8 बार। अगर ये 8 बार चला गया तो 800 रुपये आपका कॉस्ट प्राइस हो गया, ये सेलिंग प्राइस है। अब 1000 रुपये में 8% की हानि होती है तो 100 से कितना 92, कितने में बेच रहे हो 1012 में। यहाँ से कॉस्ट प्राइस निकालता हूँ पहले, तो सर जी तेईस चौके बानवे और तेईस तिया उनहत्तर, तेईस चौके बानवे, हम्म, तो कितने बचेंगे 9, तेईस चौके बानवे, चार बराबर से कट गया 11 बार, तो ये हो गया कितना 1100। ये इसका सीपी आ गया। अब कैसे करोगे, यही तो खेल है सर। कुल आपको क्रय मूल्य निकालना है तो क्रय मूल्य टोटल हो गया 1900 और टोटल आपका सेलिंग प्राइस कितना हो गया, ये टोटल सीपी है, तो टोटल आपका सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा 912 और 1012, 1924, 1924 कितने का प्रॉफिट आ रहा है 24 रुपए का 1900 के रेस्पेक्ट में। तो 19 से कम 19, पाँच बटे उन्नीस। सर हमें सॉल्व ही नहीं करना था, सही बात है, क्योंकि जिस सीपी में 19 आ गया तो एक ही ऑप्शन में है, शरीफ एग्जामिनर है बेचारा, ठीक है। चलिए अच्छा, बच्चे को मजा आना चाहिए भाई, स्टूडेंट्स कैसा फीलिंग आ रहा है वो मेन है, मेरे लिए कुछ भी मेन नहीं है, मेरे लिए ये मेन है। अगर आप वाकई में दिमाग लगा रहे हो, अगर वाकई में मुझे टाइम दे रहे हो तो मैं कुछ आपको सिखाऊं, बस ये मेरे लिए मेन है यहाँ पर, है ना, क्योंकि हम ये जो चीजें कर रहे हैं बहुत काम आने वाली हैं आपके। हाँ ठीक है। अब चेतन पाटिल नाम से बच्चा है सर, लेवल काफी हाई है सर आपके पढ़ाने, पढ़ाने का। हाँ, अब चेतन को यही समझ नहीं आता कि बेटा क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं। प्रॉब्लम बच्चे के साथ बहुत सारी चलती चलती है कि ये क्वेश्चन अगर वो नहीं करके जाएगा तो सिलेक्शन ले लेगा क्या? नहीं ले लेगा। लेकिन उसको ये लगता है कि जो आसान करवा रहे होते हैं, जिनको लेवल का पता ही नहीं होता, वो सिलेक्शन दे देते हैं। ये भी उसकी गलतफहमी बेचारे की। चलिए अगला प्रश्न है, करिए।
बी प्रैक्टिकल भाई, प्रैक्टिकल बनिए थोड़ा सा। नंदिनी कह रही है सर बुक कौन सी रेफर करें? नंदिनी बुक तो बहुत सारी हैं बाजार में, बहुत सारी हैं, आप पैसा खूब सारा खर्च कर सकती हैं अगर आपके पास है तो। बट मेरी ये पर्सनल रिकमेंडेशन है कि अभी आप बुक्स पर मत जाइए। This is not the first step, book is not the first step. First step है आपका प्रिपरेशन, सिलेबस, और आप सामने रखोगी ना तो आप डिस्ट्रैक्ट होती रहोगी। पर्सनल कॉल है मेरा ये, सच बात बोलता हूं नहीं बोलता हूं। अगर आप मॉक टेस्ट सीरीज लेके बैठ जाओ, अगर आप बुक सामने रख के बैठ जाओ, और आप कोर्स खरीद के बैठ जाओ, और आप यूट्यूब क्लासेस देखते बैठ जाओ, तो आपके पास सिलेक्शन ना होने के सारे सोर्सेस हैं। हमेशा वही चीज अपने पास रखिए जिसकी आपको उस समय जरूरत है। सारी चीजें सामने रखोगी ना तो पता क्या करेगा, मैं, मैं आपको कनेक्ट कर पा रहा हूं तो आप यस करना। यार क्लास ले लेके बोर सी हो गई हूं, चलो मैं खुद को टेस्ट कर लेती हूँ, बुक निकालने लग गई, मैंने तीन चैप्टर कंप्लीट कर लिए, देखती हूँ कि मॉक टेस्ट में कितने नंबर आ गए। मॉक टेस्ट लगा लिया, मॉक टेस्ट में नंबर नहीं आए चालीस भी, क्योंकि पढ़ा ही नहीं अभी तक उसने कुछ। उसके बाद ऐसे सिर बैठी, फिर उसने अपनी फ्रेंड्स को कॉल लगाया, या लड़, लड़के ने अपने फ्रेंड को कॉल लगाया, बोले यार नंबर ही नहीं आ रहे, कट ऑफ कितनी जाती है? बोले यार कट ऑफ का तो मेरे को अंदाज नहीं किस बार कितनी जाएगी। अच्छा कौन बता सकता है? बोले यार साहिल सर के वीडियो में कमेंट करके देख ले। तो बिगिनर बात कर रहे हैं आपस में, सोचो आप। तो उसने अपने पंद्रह दिन इस चीज़ में बिगाड़ दिए, जबकि उसको पंद्रह दिन अपनी पढ़ाई में लगाने थे। एग्री? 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 अब बताया करो ये चीजें, यही तो चीज समझ की होती हैं। अब चलो क्वेश्चन पर आते हैं, चलो यार, है ना। तेईस संतरे इतने रुपए में खरीदे गए और एक सौ आठ रुपए में बेचे गए, तो मैं ऐसे कहता हूं एक संतरा कितने में खरीदा, तो one ninety three point two बटे तेईस और एक सौ आठ में एक दर्जन, तो एक सौ आठ बटे बारह यानी कि नौ रुपए का एक बेचा, और तेईस, तेईस अट्ठे एक सौ चौरासी, one ninety three point two cut जाएगा आराम से तेईस से, कोई इशू नहीं है, आठ पॉइंट चार बार, तो पॉइंट छः का प्रॉफिट आठ पॉइंट चार के रेस्पेक्ट में, चौदह छः की चौरासी, एक बटे चौदह, सेवन पॉइंट वन आंसर आ जाएगा, सेवन पॉइंट वन फोर होता है। सर उन्नीस सौ चौबीस कहाँ से आया? बेटा इनको जोड़ने से आया ना, नौ सौ बारह को और एक हज़ार बारह को, टोटल सेलिंग प्राइस तो दिया ही हुआ था, एक नौ सौ बारह एक हज़ार बारह है ना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन के टाइप को पढ़ के समझा सकते हो कि ये किस तरह का है, बस क्वेश्चन को पढ़ लोगे तो सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट क्वेश्चन बन जाता है।
आपको लग सकता है कौन सा कंसेप्ट लगेगा इसमें? अगर आप बता पा रहे हो तो प्लीज मुझे बता दो। कल हरीश भैया शानदार वो लेकर आने वाले हैं इवेंट ग्यारह बजे। बायोलॉजी के जितने भी पूछे गए प्रश्न है ना ए एल पी दो हज़ार अठारह में, वो सारे एक ही वीडियो में करवा देंगे। मैं स्टेटिस्टिक्स कराने वाला हूँ, हरीश क्या कहते हैं आकाश सर आपको ट्रायंगल काउंटिंग आज कराएंगे और कल आपको पूरा नॉन वर्बल एक ही वीडियो में निपटा देंगे छः बजे। मेहनत बहुत कर रहे हैं यार हम लोग, बस बच्चों को सिलेक्शन दिलवाना है। चलिए, एक व्यक्ति बाईस सौ रुपये में एक मेज और एक कुर्सी को खरीदता है। उसने मेज को पंद्रह परसेंट के लाभ पर और कुर्सी को पांच परसेंट की हानि पर बेच दिया। कुल मिलाकर ये हुआ। तो मैं कह सकता हूं कि यहां एक मेथड काम करता है जिसको एलिगेशन मेथड बोलते हैं, जिसको हम एलिगेशन मेथड बोलते हैं। एलिगेशन मेथड क्या बोलता है आपका कि भाई एक टेबल है, उस टेबल पर उस टेबल पर आपका फिफ्टीन परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, आपका चेयर है, चेयर पर आपका पांच परसेंट का लॉस हो रहा है और कुल मिलाकर आपके चार परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। कुल मिलाकर ये ओवरऑल है। सर एलिगेशन जिंदाबाद है, क्योंकि कुल मिलाकर की बात आ गई ना, तो पंद्रह में से चार गया तो ग्यारह, चार में से पांच गया तो हो गया नौ, तो नौ अनुपात ग्यारह, ये आपके दोनों कॉस्ट प्राइस का अनुपात है। सो बेसिकली बाईस सौ रुपए में एक टेबल खरीदता है, है ना, टेबल और कुर्सी खरीदी, तो ये क्या है मेरे पास, बीस रेशो इज इक्वल टू बाईस सौ, एक रेशो इज इक्वल टू एक सौ दस रुपया। तो टेबल का नौ सौ नब्बे और चेयर का बारह सौ दस। कैसा लगा? आप लोगों की राय कमेंट सेक्शन में चाहता हूं। आप अगर इन क्वेश्चन को देख भी रहे हो ना तो भी आप सीख रहे हो, देख भी रहे हो तो भी सीख रहे हो, ये मेरा मानना है। How you feel, please put your hands up, हाथ ऊपर खड़िए, लाइक करिए भाई, अच्छा लग रहा है तो, नहीं लग रहा है तो फिर यार देखो इलाज तो भागना नहीं है। बढ़िया, ओके थैंक यू। चलिए, सो ऐसे क्वेश्चन में ऐसा लगना है, वो ऐसे क्वेश्चनों को पढ़कर साथ के साथ में क्वेश्चन को सॉल्व करके एक बार दोबारा से देखकर रियलाइज होगा। और ये टाइप फिक्स होते हैं, हर चैप्टर में बहुत सारे टाइप्स होते हैं, इसलिए कुछ रट नहीं सकते हो, कंसेप्ट पता होना चाहिए क्वेश्चन के हिसाब से, ये मेन है। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ लो, क्या कुछ अलग है, क्या कौन सा रूल इसमें लग रहा है, क्योंकि रूल्स ऑलरेडी आपको आते हैं। कौन सा रूल इसमें लगेगा कोई बता सकता है क्या? एनीवन?
मैंने यूट्यूब पर फ्री क्लासेस देके मैंने जो ये एक्सप्रेस बैच निकाला है, इससे कितने सारे बच्चों का फायदा करवाया है मैंने, पता है आपको क्यों? क्योंकि मेरी देखा देख बाकी जो लोग बेचने जा रहे थे वो सबने फ्री करवा दिया। <laughs> जो टॉप क्वेश्चन करा रहे थे वो टॉपिक पढ़ाने लग गए। और सच में अगर मैं नहीं कराता तो ये नहीं उतर पाते, क्योंकि सबको ये लगता है कि यार ठीक है बच्चा तो सही जगह पढ़ता है यार, बच्चा ऑलरेडी। अब इस बार आपको देखो कि फॉर्म भी कंपैरेटिवली कम ही भरे हैं, क्योंकि एएलपी और टेक्नीशियन इन्होंने अलग अलग कर दिए। हाँ, बच्चा तो सही जगह ही पढ़ता है, ये तो कंफर्म है। देखो अब ये ये है ना खुदरा मूल्य है, ये क्या है, ये ये वही है। आप देखो तीन लोग होते हैं हमेशा, कोई भी बिजनेस चलता है उसमें एक मैन्युफैक्चरर होता है, उसमें आपका एक होलसेलर होता है, होलसेलर होता है, और उसमें आपका एक रिटेलर होता है। मैन्युफैक्चरर, होलसेलर और रिटेलर। मैन्युफैक्चरर कहता है भाई मेरे को तो एट परसेंट का प्रॉफिट दे दो, होलसेलर दस परसेंट का प्रॉफिट है और रिटेलर आपका ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट कमाता है। तो ये चेन बनती है एक, तो this is called chain rule. और chain rule is directly proportional to the successive case. Understand? चलिए, मेज की उत्पादन लागत कितनी है, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कितनी है, अगर उसकी रिटेल प्राइस दे रखी है तो डायरेक्ट सक्सेसिव लगेगा। डायरेक्ट सक्सेसिव लगेगा कैसे? आठ परसेंट का प्रॉफिट तो सौ से एक सौ आठ, दस परसेंट का प्रॉफिट तो सौ से एक सौ दस और सौ से एक सौ बीस। तो अब आपको मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट निकालनी है और ये दे रखी है, तो आपका मैं अगर बात करूं छः जीरो छः जीरो और एक सौ आठ गुणा एक सौ दस गुणा एक सौ बीस is equal to आपका नाइन हंड्रेड है। तो नौ से कट गया बारह बार और दो जीरो से आपकी दो जीरो उड़ गई, तो एक रेशो बराबर आ रहा है एक अपॉन एक सौ चौवालीस गुणा ग्यारह, तो यहाँ हो जाएगा सर जी एक सौ चौवालीस इंटू ग्यारह। अब ये डिवाइड करना पड़ेगा दिमाग से, एक सौ चौवालीस चार आठ पाँच पंद्रह सौ चौरासी, पंद्रह सौ चौरासी को अगर सोलह सौ भी मान लेते हो ना तो छः पॉइंट पच्चीस आ रहा है, लेकिन छः पॉइंट पच्चीस से ज़्यादा आएगा, या तो छः सौ इकतीस हो सकता है या सात सौ पचास हो सकता है, मैं कंफर्म नहीं हूँ, बट छः सौ इकतीस मेरा आंसर हो सकता है, क्योंकि निकटतम पूर्णांक में निकालना है, छः सौ पच्चीस के पास में है ना, इसलिए तो छः सौ इकतीस हमारा हंड्रेड परसेंट होगा। तो कैलकुलेशन, हाँ आ, सर आप पढ़ाने से ज़्यादा अपने कोर्स को बेचने का प्रचार करते हैं, इसके कारण पांच साथी आपके यूट्यूब की क्लास। कोई इशू, प्रिंस कुमार ये बताओ मेरे को बेटा, आप मुझे प्रिंस कुमार ये बताओ कि जो छोड़ते हैं ना बच्चे उनको कुछ मिलता है क्या? आप मुझे बताओ। चलो जो छोड़ते हैं बच्चे, आप ये कहते हो प्रमोशन करते हैं बैच का, क्या करें बताओ? फ्री भी तो दे रहे हैं ना, तो करेंगे ही ना यार। आज मान लीजिए आप यूट्यूब का एड का प्रीमियम लेकर बैठे हो तो यूट्यूब आपको एड नहीं देगा क्योंकि आपने उसको पैसा दे दिया। अगर मान लीजिए यूट्यूब एड नहीं लगाएगा तो यूट्यूब कैसे कमाएगा, आप बताइए। तो यूट्यूब भी क्या करता है कि आप लोगों से फायदा उठाता है इस चीज का। और आप किस चीज का फायदा उठा रहे हैं कि आप घर पे बैठकर चैन से पढ़ पा रहे हैं बिना किसी कोचिंग ज्वाइन करे, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो। आप ये सोचिए कि हर कोई आदमी अपना फायदा देख रहा है, प्रिंस कुमार अपना फायदा देख रहा है, साहिल सर आपको पढ़ा रहे हैं तो ये सोच रहे हैं कि भैया जो बच्चों की नीड बेसिक है वो बेसिक के लिए फाउंडेशन ज्वाइन करेगा, साहिल सर इससे अपनी कंपनी चला रहे हैं, है ना, और टीचर्स को सैलरी दे रहे हैं, ये बात है, और क्वालिटी भी दे रहे हैं, इसलिए टनके से बोलते रहते हैं। तो ये प्रिंस, ये प्रैक्टिकल चीजें हैं। आपके पिताजी अगर कोई शॉप करते होंगे तो वो कुछ प्रोडक्ट को बेचकर पैसा लाते होंगे जिससे वो आपको पढ़ाते होंगे। तो आप लोग ये सिस्टम क्यों नहीं समझते हो कि आप अब गवर्नमेंट देख लीजिए, गवर्नमेंट हमारे टैक्स के पैसे से तो चलती है, रोड बनती है हमारे टैक्स के पैसों से बनती है। तो अगर चीजें सारी देखें तो सिस्टम यूं घूम रहा है, पैसा यहीं आता है, यहीं से जाता है, यहीं फिर वो पैसा कहीं और लग जाता है, वो पैसा कहीं और लग जाता है। ये सब साइकिल है बेटा। किसी के पास पैसा रुका है क्या आज तक? मैं फ्री क्यों दे पा रहा हूं? क्योंकि आप लोग मेरे बैच को भी लेते हो तो मेरे को इतना लोड नहीं आ रहा। अगर जिस दिन मेरे को लोड आने लगेगा, मैं ये कहूंगा यार मेरा बैच कम बिक रहा है मान लो, तो मैं फ्री क्लास बंद कर दूंगा, यहां पर पेड पढ़ाऊंगा केवल, क्योंकि मैं पढ़ाता तो अच्छा हूं इतना मुझे पता है, लेकिन मैं सबको अच्छा नहीं पढ़ा सकता। सबको मतलब पांचों उंगली बराबर थोड़ी होती हैं। क्या एक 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 भगवान की सारे लोग पूजा करते हैं? नहीं, लोगों ने तो भगवान भी अलग अलग बना रखे हैं यार। आप बुधवार के दिन गणेश जी के मंदिर में चले जाओ तो गणेश जी के गुणगान हो रहे हैं, और शनिवार को शनिदेव को पूज रहा है कोई, और बुधवार को शनिदेव के मंदिर में चले जाओ, शनिदेव जी ऐसे बैठे हैं। ये रियलिटी बता रहा हूं। हां, आप मस्जिद में चले जाओ, शुक्रवार को भीड़ ऐसी मिलेगी और बाकी दिन आप मस्जिद खाली पड़ी रहती है। तो ये रियलिटी है, और इस रियलिटी को आप नकार दीजिए, हमें क्या दिक्कत है इसमें। चलिए, गूगल एक्सपर्ट कर, गूगल एक्सपर्ट कर रहा है भाई, वहां वहां बहुत दिक्कतें थी, आज कम से कम हम इतने प्राइस में आपको दे तो पा रहे हैं क्वालिटी। अगला क्वेश्चन देखिए, ये लीजिए, नेक्स्ट, आराम से करना भाई। हाँ, इनको ये लगता है गूगल एक्सपर्ट नाम से बच्चा, बेटा आप क्या करते हो, आपके पिताजी क्या करते हैं? ये कह रहा है बिजनेस। बेटा बिजनेस तो चलो चलता ही है, जैसे कि ये कोर्स सेल करना, क्वालिटी देना, ये बिजनेस है, ऑब्वियस ही बात है। मान लो कोई भी चीज हम करते हैं, ये बिजनेस है, ऑब्वियस ही बात है। अब जैसे टीचिंग है, ये एक बिजनेस है। कौन टीच, आप तो चलो ऑफलाइन तो देखते ही होंगे, कौन नहीं ले रहा पैसा आपसे, बट अगर हम उसी चीज को आपको टेन टाइम्स सस्ता दे दें और टेन टाइम्स बेटर क्वालिटी दे दें, तो ये तो एक अच्छी चीज हो गई ना, बुरी चीज थोड़ी ना है ये। तो आप ये कोई अभिशाप थोड़ी कर रहे हैं, हम कोई जेब थोड़ी काट रहे हैं तुम्हारा, हम तो क्वालिटी देने पे बिलीव रख रहे हैं बेटा। हाँ, तो इस चीज को दिमाग से सही करो पहले, करेक्शन करोगे तो पॉजिटिवली मुझे देख पाओगे तुम। अगर आपके अंदर दुर्भावना रहेगी तो आप नेगेटिव देखोगे, है ना। चलो, कुछ वस्तुओं को इस प्रकार बेचा गया कि 60% वस्तुओं का क्रय मूल्य 40% वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। चलिए, तो 60% वस्तुओं का क्रय मूल्य 40% वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, ठीक है। चलिए, सीपी और एसपी, 20 से काटा दो बार, 20 से काटा तीन बार, तो परसेंटेज प्रॉफिट कितना होता है एक का, किसके रेस्पेक्ट में, दो के रेस्पेक्ट में गुणा 100, एक बटे दो इंटू सौ, फिफ्टी परसेंट। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट, अगला प्रश्न आइए, नेक्स्ट, आराम से करना भाई, मजा आपको आना चाहिए पढ़ने में, मेहनत में कसर रह रही हो तो आप बोल सकते हैं बस। हाँ भाई, और क्या कर सकते हैं अपन, तो मेहनत करवा सकते हैं बच्चों के लिए, मेहनत कर सकते हैं, जूझ सकते हैं, अवेलेबल हो सकते हैं, वो मेन काम है। अब ये क्वेश्चन बड़ा प्यारा है, आप लोगों से नहीं बनेगा मुझे पता है, तो मैं इसको पूरा सिखाऊंगा अभी आपको, है ना। हरी के दो वस्तुएं ए और बी कुल मिलाकर इतने में खरीदी मैंने। हरी के दो वस्तुएं 1250 में खरीदी हैं। उसने ए को 20% की हानि पर और बी को 15% के लाभ पर बेचा। बी का विक्रय मूल्य ए के विक्रय मूल्य के दुगने से 75 कम था। कुल मिलाकर इतने में खरीदा। अब ये क्वेश्चन देखो कितना कॉम्प्लिकेटेड है, अब मैं इसमें जुगाड़ ढूंढ रहा हूं।
आ गया मजा। सर ए प्लस बी बराबर बारह सौ पचास, this is क्रय मूल्य। दूसरी इक्वेशन बनाता हूँ, eighty percent of A, eighty five percent, one one five percent of B. ये देखो सोच रहे हो क्या आप? आप नहीं सोच पा रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आ, बेचा बी का विक्रय मूल्य, okay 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 okay, B का विक्रय मूल्य, बी का विक्रय मूल्य ए के विक्रय मूल्य के दुगने से, समझ पा रहे हो क्या? बोलते जाना, गलती होती तुरंत। दुगने से पिचहत्तर कम था, दुगने से पिचहत्तर कम था, बी का विक्रय मूल्य कम था यानी कि ए का ज़्यादा था। इक्वेशन बन गई, बन तो गई। और बताओ आगे सब। सर जी <coughs> ये दो से गुणा किया, एक सौ साठ ए बटे सौ माइनस एक सौ पंद्रह बटे सौ बी बराबर पचहत्तर। पाँच से काटा बत्तीस बार, पाँच से काटा तेईस बार, ये कट गया बीस बार, बत्तीस ए माइनस तेईस बी बराबर पंद्रह सौ। ए प्लस का बी, तो तेईस ए प्लस का तेईस बी बराबर बारह सौ पचास गुणा तेईस। अरे भाई कॉम्प्लिकेटेड तो है ही खैर। अब देखो ना, अभी मुझे क्या निकालना है, ए का निकालना है, तो मैंने बी को ही हटाया है, वैसे ये हटा दिया, जोड़ दिया मैंने, तो ये कितना हो गया सर, पचपन ए बराबर पंद्रह सौ प्लस तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, तेईस दूनी छियालीस, सैंतालीस सत्तावन, तेईस एकम तेईस और पाँच अट्ठाईस, अट्ठाईस सात सौ पचास, अट्ठाईस सात सौ पचास और पंद्रह सौ, जीरो पाँच सात और पाँच बारह और दस, ग्यारह से जाएगा, खुशी खुशी जाएगा, ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह सात सतहत्तर, ग्यारह पंजे पचपन, पाँच से काटा पचम पच्चीस और पचम पच्चीस पाँच सौ पचास। मेरी मेहनत का फल आ गया। हाँ, अब कोई बच्चा मेरे से पूछे सर शॉर्टकट बता दो, अब जब मुझे भी पता है और आपको भी पता है कि नहीं है तो कहाँ से बताएंगे बताओ, क्वेश्चन तो है ना। हाँ, ये सारे नए टाइप के ही हैं जो आपको करने नहीं है पेपर में। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि ये पेपर में आते हैं। अगर आप ऐसे क्वेश्चनों में पेपर में लगा रहे हो पहले दिमाग, तो ये क्वेश्चन आपका, आपका कम से कम ये क्वेश्चन ले जाएगा छह से सात मिनट। तो छह से सात मिनट में आपके पास इतना टाइम बचेगा नहीं।
बट आना चाहिए करना। आप मेरी बात दोनों चीजें समझ लीजिए, आपको करना आना चाहिए बट करना नहीं है सर। अच्छा, इसी तरह से मैंने आपको यह भी बताया कि ये भी चलो एक ठीक ठाक क्वेश्चन है, लेकिन ये कर सकते हो क्योंकि सक्सेसिव केस से हमें कैलकुलेशन बस इतनी सी करनी पड़ी, ठीक है। इसी तरह से मैंने ये क्वेश्चन आपको बताया था कि ये वाला, ये वाला, ये बस क्वेश्चन की एक हल्की सी लैंग्वेज को चेंज किया कि रुपया में पूछ लिया, और वहीं परसेंटेज पूछेगा तो दो सेकंड का क्वेश्चन है। तो पहचानना भी तो आपको है ना। सर कब करेंगे फिर ऐसे क्वेश्चनों को? बेटा ये ऐसे क्वेश्चन छोड़ने के कब हैं, तब आपको पहचान होगी। अगर आपको पहचान नहीं होगी तो, तो आप तो कूद मरोगे ऐसे क्वेश्चन में, आप तो ट्राई करने बैठ जाओगे क्योंकि आपने तो चैप्टर पढ़ा ही है। हाँ, इसलिए आप समझा करो। अगला प्रश्न आपके सामने। हाँ, लास्ट में टाइम मिले तब करो, ऐसी कोई मतलब आफत नहीं आ रही है कि इस पेपर में सारे ही करने हैं, लेकिन करने वही है जो सही करो। क्योंकि भाई साहब ये जो 5696 सीटों पर कंपटीशन है ना, ये बहुत तगड़ा रहने वाला है। आपको मजाक लग रहा होगा लेकिन ये बिल्कुल भी मजाक नहीं है। जिस बच्चे के अंदर ऐसी डीप नॉलेज होगी, कैसी डीप नॉलेज कि भैया छोड़ना कौन सा है, करना कौन सा है, ये इतने स्टेप में होगा, ये इतने स्टेप में होगा और ये क्वेश्चन ऐसे होगा, वही बच्चा निकल पाएगा। ये आप भी जानते हो सर, ये हमारे अंदर तो अभी डेवलप नहीं हो पाया, टाइम लगेगा। अब ये टाइम इस साल का है, फिर उसके बाद वो आपका एनटीपीसी आएगा, उसमें आप वो, वो जो आप मेहनत इस बार करोगे ना पांच छह महीने में, वो आपकी एनटीपीसी में काम आएगी। तो आपको अपनी हिम्मत नहीं हारनी है, आपको अपनी होप्स को नहीं खोना है, लगे रहो यार। चलिए, एक दुकानदार दो जोड़ी जूते समान मूल्य पर खरीदता है, क्रय मूल्य सेम है। अब एक को पंद्रह परसेंट के लाभ पर, दूसरी को पांच परसेंट की हानि पर। खेल देखो कितना प्यारा है, उनके विक्रय मूल्य का अंतर तो 115 और पिचानवे, तो विक्रय मूल्य का अंतर कितना आया 20, और 20 बराबर किसके 140 के, एक बराबर किसके 7 के, एक बराबर किसके हो गए 7 के। तो पूरे सौदे में उसे कितना लाभ हुआ बता देता हूं, रुको। 200 रुपए अगर आपका क्रय मूल्य है, 100 इसका और 100 इसका, तो बेच कितने में रहे हो आप? दो सौ दस में। तो आपका जो प्रॉफिट है वो 10 रेशो है, एक रेशो बराबर 7 है, तो 10 रेशो बराबर 70। आप 7 दे दोगे गलत हो जाएगा भाई साहब, बहुत पते की बातें हैं। और ये हर टाइप आपका कवर हो रहा है, ये आपकी कैसी फीलिंग है ये बताइए। और ये रिवीजन भी है, जो मैंने डीपली फाउंडेशन में क्लियर किया है वो यहां पर आपको प्रैक्टिस के तौर पर भी दे रहा हूं मैं। <coughs> अगला, किसी वस्तु को एक तय मूल्य पर बेचा जा गया, इसे उस मूल्य के चार बटे पांच हिस्से पर बेचने पर सोलह परसेंट की हानि हो गई। यानी कि पांच से इसे चार में बेचा गया तो सोलह परसेंट की हानि हो गई। तो सोलह परसेंट की हानि का मतलब हो गया, मान लो कोई चीज़ मैंने सौ में खरीदी थी और उसको एट्टी फोर में बेचने का फिराक में था मैं, तो इतने में बेच रहा हूँ ना, तो इतने में बेचने का मतलब एट्टी फोर में बेच रहा था, तो इक्कीस पंजे एक सौ पाँच, एक सौ पाँच आपका क्रय मूल्य है, तो लाभ कितना हो जाएगा? निश्चित कीमत तो सौ थी, अगर इस पे बेच दूंगा तो पाँच परसेंट का। सर पहले वाले का पाँच परसेंट, हाँ पहले वाले का कहाँ, पहले वाला कौन सा पहला वाला भाई, क्वेश्चन नंबर बोला करो, है ना, क्वेश्चन का लेवल देखो आप। अब ये प्यारे प्यारे हैं, एक एक लाइन के हैं, बट वही कॉन्सेप्ट दिमाग में ठहराव होना बहुत आवश्यक। अगला करोगे क्या? अगला कर दो। और आपको कैसा लग रहा है यार ये भी बताया करो। और अभी चलता रहेगा भी प्रॉफिट लॉस, अभी मंडे को भी चलेगा, हाँ, क्योंकि अभी तो बेईमान दुकानदार हो गया है ना, मतलब बहुत सारे अलग अलग कॉन्सेप्ट्स हैं जो मैं अभी कराऊंगा। और कल मैंने जो टॉपिक लिया है ना, कल मैंने है ना प्राइम नंबर लिया है टॉपिक, ठीक है, जितने भी प्राइम नंबर के क्वेश्चन आते हैं ना पेपर में, मतलब रूढ़ संख्याएं भी उनको बोलते हैं वो वाले, कल तीन बजे वो करेंगे हम। एक दुकानदार के पास कुछ खिलौने हैं, वह दो तिहाई खिलौनों को पैंतीस परसेंट के लाभ पर और शेष खिलौनों को दस परसेंट की हानि पर। दो तिहाई मतलब दो खिलौनों को, बचा कितना? एक, टोटल तीन है। कैसे पता? कि दो तिहाई का मतलब यही होता है तीन में से दो, तो तीन में से दो और फिर बचेगा कितना? एक। तो इसको तो पैंतीस परसेंट के प्रॉफिट पर और उसको लॉस पर, तो माइनस में लिख दिया चुपचाप। और जब क्रय मूल्य का रेशियो दे रखा हो तो डायरेक्टली वेटेड एवरेज लगा दो, सत्तर माइनस का दस, तो ये आ रहा है साठ। क्या साठ आंसर है? नहीं, केक कटेगी, तीनों वस्तु में बटेगी।
जे भाई ना बात। हाँ सर छियासठ नंबर गलत बनाया है, देख लेते हैं भाई, गलती हमसे भी होगी, ये हम पहले ही बता देते हैं, कोई हम भगवान नहीं है। छियासठ नंबर गलत बनाया है भाई, भाई इसको बताओ अब यार, आप ही बताओ, हमें तो याद भी नहीं था छियासठ कौन सा है। खैर अगर हमसे गलत है तो भाई बता दो गलती कहाँ हुई है मेरे से, ये भी बताओगे आप, आप ही बताओगे और क्या करें। और हम तो अज्ञानी मूर्ख मूर्ख मनुष्य हैं हम तो यार, हमसे गलतियां हो सकती हैं, बट अभी इसमें नहीं है गलती हमसे, ठीक है ना। अब वो आप देखो कि आप कहाँ गलत सोच रहे हो खुद के दिमाग से। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, एक बार ट्राई मारिए प्लीज। सर मेरी कैट एग्जाम क्लियर हो गई, बहुत बढ़िया यार। अब कैट जैसा एग्जाम आप निकाल रहे हो पढ़कर, तो अब ऐसा लगता है फिर हम कुछ दे रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, कंटेंट दे रहे हैं। कैट बड़ा खतरनाक एग्जाम होता है। <coughs> अब एक दुकानदार कुछ वस्तुएं 800 में खरीदी, जिनमें से 40% को 10% की हानि पर 12% का लाभ प्राप्त करने के लिए, कितना मस्त है। अब इस 800 से कोई लेना देना नहीं है, वो वस्तु 40% है, 40% का मतलब दो अनुपात, 60% का मतलब तीन अनुपात। इसको 10% की हानि पर बेच दिया। अब बोल रहा है कि सारी की सारी वस्तुओं पर 12% का लाभ प्राप्त करवाना चाहता हूं मैं, तो मैंने खेल कर दिया। लो, तो माइनस का 20 प्लस का तीन एक्स प्लस का इक्वल टू साठ, तो तीन एक्स बराबर अस्सी और एक्स बराबर अस्सी बटे तीन, तो छब्बीस सही दो बटे तीन, छब्बीस तिया अठहत्तर और दो बटे तीन। आनंद आ गया क्या सर? एनटीपीसी का क्लास होता है क्या? आदित्य, मेरे सभी रेलवे एग्जाम्स के लिए बैचेस चल रहे हैं, फाउंडेशन है, और फाउंडेशन ये नहीं होता कि यूं चुटकी बजाई और ख़त्म, टाइम लगता है, इसलिए वो बैच अभी से चल रहे हैं। मैं तो दो महीने, मैं नवंबर से चालू कर दिए थे सारे टीचर्स के साथ में, तो वो पढ़ो बस यार। मतलब मैं दस दस बैच भी क्यों बनाऊं, चीज सेम ही रहती है, बस जितना अच्छे से दे सकता हूं उस बैच में देना चाहता हूं, इसलिए मैं उस बैच के लिए बोलता हूं। ठीक है, चलिए, तो यहां तक हमने किया। अब जब हम कल पढ़ेंगे तो कल मतलब मंडे को, मंडे को 78 से शुरू करेंगे और ये सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं। अभी और भी आएगा, अभी तो मैंने डिस्काउंट तो चालू भी नहीं करा है, हाँ, लेकिन डिस्काउंट का मैं हेडिंग अलग डालूंगा, है ना, हाँ, मतलब उस चैप्टर को अलग डालेंगे, डिस्काउंट एक अलग चैप्टर के नाम से चालू करेंगे। ठीक है, चलिए आगे। अभी तीन बजे मैं आपको सांख्यिकी पढ़ाऊंगा, तीन बजे मैं आपको आज स्टैटिस्टिक्स पढ़ाऊंगा। साथ के साथ आज आपके लिए कुछ स्पेशल चीजें आने वाली हैं, है ना। आपके लिए छह बजे भी आपके लिए स्पेशल सेशन आएगा, रीजनिंग का भी सेशन आएगा, तो बहुत मेहनत चल रही है। आप चैनल पे जुड़ जाओ कल ग्यारह बजे, मतलब संडे को, संडे को 11 बजे आप लोगों के लिए 2018 के साइंस के बायोलॉजी के जितने भी क्वेश्चन है, है ना, साइंस में बायोलॉजी के जितने भी क्वेश्चन है 18 में पूछे गए ना, ALP 18 में, वो सारे करवाएंगे। तो बहुत मेहनत है, आप बस पढ़ते रहो। टाइम टेबल आपका पता है कि भाई 9 10 11 तो आपकी एक्सप्रेस बैच चलता है मंडे टू सैटरडे, और mix questions practice feeling exam वाली देने के लिए हम मंडे टू फ्राइडे सैटरडे ये लेते हैं। 3 बजे CTM, 6 बजे CTR और 10 बजे CTS। और सैटरडे संडे कुछ स्पेशल चीजें चलती रहती हैं जिससे कि आप लोगों को कुछ कोई स्पेशल टॉपिक पढ़ना हो तो वो आप कवर कर सको। मैथ बाय साहिल सर ये टेलीग्राम चैनल है। पूरी तैयारी अच्छे से फाउंडेशन की करना चाहते हो तो, क्योंकि सफलता का कोई शॉर्टकट हमारे पास तो नहीं है, आपके पास है तो आप मुझे भी बता देना, तो मैं शॉर्टकट बेचने शुरू कर दूंगा, ठीक है। तो भैया हमारे पास सिर्फ एक बैच है, मैथ का बैच है, साथ के साथ सारे बैचेस भी हैं। तो ये 699 में आज आपको ऑफर में मिल रहा है, ठीक है। RPF, ALP, NTPC, group D, paramedical सब आपका कवर हो जाएगा। जितना पढ़ा दिया वो आपका रिकॉर्डेड में मिलेगा, जो चल रहा है वो लाइव चल रहा है आपका, अभी एडवांस में पूरा बाकी है। आरआरबी बैच में सारी सब्जेक्ट की टीचर्स की क्लास मिलेगी, मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस, हर एग्जाम की चीजें कवर हो जाएंगी। ये भी आपका वही ऑफर में है, ठीक है। अपनी एप्लीकेशन पे जुड़ो, इंडिविजुअल बैचेस भी सभी टीचर्स का ले सकते हो आप लोग। पेड कोर्स में आप जाओ, आरआरबी लेना है आरआरबी लो, मैथ का लेना है मैथ का लो, रीजनिंग का लो, साइंस का लो, जीके का लो। आरआरबी में बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग भी मिलेगा, तो इसलिए ये एक अफोर्डेबल बैच है। अलग अलग आप अफोर्ड करना चाहते हो तो अलग अलग आप ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। आपको कूपन ऊपर ही नहीं मिलेंगे, कूपन पे क्लिक करोगे तब डिस्काउंट मिलेगा, कूपन पे क्लिक करोगे then discount मिलेगा, ठीक है भैया। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अभी मिलते हैं आपसे शाम को, बहुत सारी क्लासेस अच्छी अच्छी होने वाली हैं, अपने जुड़ जाइए अपने साथ, और क्या एप्लीकेशन पे भी जुड़ जाइए, ठीक है। चलिए, और मस्त से पढ़ाई करो। सर लैंग्वेज टाइप में दिक्कत हो रहा है, लैंग्वेज टाइप में अब वो तो होगा ही यार, लैंग्वेज टाइप में तो, ठीक है। तो अच्छा लगा क्लास, नहीं लगा ये तो बता दो भाई, और लाइक वाइक कर दिया करो प्यार से, वरना फिर वैसे कर देना और क्या, ठीक है। जय हिंद, जय भारत। मैं और भी मेहनत करूंगा, चिंता मत करो भाई, मैं हूं ना, टेंशन नहीं लेना, भटकना नहीं है। भटकना ही होता तो फिर यहां थोड़ी लाते तुम्हें, ये सोच लेना बस। Bye bye.